टैरो के माध्यम से वैदिक ज्योतिष जितनी एक्यूरेट है, ये आपका प्रश्न हो गया। पॉली, टैरो कहाँ से ओरिजिनेट हुआ, किस पर्पस से हुआ सर? <clears throat> टैरो का जो ओरिजिन है, अगर हम गहरे में जाएंगे तो उसकी हमें ये पता चलता है कि टैरो ओरिजिनेट हुआ प्लेइंग कार्ड से। ये जो, जो ताश के जो पत्ते होते हैं, जो कि छप्पन कार्ड्स होते हैं आई थिंक, तो वो जो ताश के पत्ते होते हैं उससे जो है आप एक धीरे धीरे एक विद्या जो है सामने हम आनी शुरू हुई कि कुछ ऐसे लोग सोसाइटी में आने शुरू हो गए जो उन ताश के पत्तों को इस्तेमाल करते थे लोगों को प्रेडिक्शन करने के लिए, लोगों को पॉसिबिलिटीज बताने के लिए। फिर यही जो ताश के पत्ते थे धीरे धीरे परिवर्तित होने लगे TarotCards के अंदर कि इक्का हुक्म का जो जैसे है, जैसे अगर हम अगर कंपैरिजन के तौर पे देखें तो अगर जैसे अगर हम देखें इक्का पान का जो है तो टैरो में जो है वो किंग ऑफ कप्स है। तो इस तरह से जो है सारे के सारे जो है ये इस तरह से डेवलप होने लग गए। ताश के पत्ते से जो है धीरे धीरे वो सारे के सारे वो पिक्चर्स का जो है वो फॉर्म लेने लग गए। वो जो पिक्चर्स हैं वो हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब तक जो था, जो टैरो का जिस तरह से उपयोग हुआ था ये ताश के पत्तों से, तो उसका, उसका यूज़ बहुत लिमिटेड था और बहुत कम लोग थे जो उसको कर पा रहे थे। राइट, राइडर वेट टैरो जो है पहला टैरो है जिसके अंदर जो है एक प्रॉपर टैरो जो है, टैरो की जो विद्या है वो डेवलप हुई। राइडर वेट टैरो को थोड़ा समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। मार्केट में जितने भी आप TarotCards देखते हो वो सारे के सारे जो है राइडर वेट के ऊपर बेस्ड है। Even Osho Zen TarotCards जो है वो भी राइडर वेट के ऊपर बेस्ड है। जो थॉट TarotCards हैं, जो कि एलिस्टर क्रॉली का TarotCards है, वो भी राइडर वेट के ऊपर बेस्ड है। तो अगर हम बात करें एक सही TarotCards यूज करने की, तो मैं सबको रिकमेंड करता हूँ original tarot, original Rider Waite tarot use करा जाए। ऐसा टैरो जिसके साथ जो है, जिसके साथ छेड़खानी नहीं हुई है, जिसके कलर्स को नहीं चेंज किया गया है, जिसके सिंबोलिज्म को नहीं चेंज किया गया है, जिसके पिक्चर्स को नहीं चेंज किया गया है, जिसको जैसा वो ओरिजिनल फॉर्म में था वैसा ही अगर रखा गया है, ये कुछ ऐसा है कि जिसके अंदर जो है अपडेशन की जरूरत नहीं है, ये कंप्लीट है अपने आप में। जब राइडर वेट जो है डेवलप हुआ था, इसके पीछे एक बहुत साइंटिफिक बेसिस है जिस तरह से ये डेवलप हुआ है।
जब आप उसकी गहराई में जाते हो, आप देखते हो कि एक एक पिक्चर, एक एक एक्सप्रेशन जो उसमें यूज हुआ है, एक एक कलर, एक एक सिंबोलिज्म, उसमें एक एक चीज जो जो यूज हुई है, कुछ भी फालतू का नहीं है उसमें। उसमें एक घास का पत्ता भी अगर दिखाया है तो वो भी कुछ ना कुछ बताता है। तो जब ये डेवलप हो गया, उससे क्या हुआ, अब ये जो एक कार्ड जो डेवलप हुआ, इस कार्ड के अंदर जो है बहुत सारे एस्पेक्ट थे। इसमें न्यूमरोलॉजी थी, इसमें कबाला था, इसमें एस्ट्रोलॉजी के एस्पेक्ट्स थे, इसके अंदर जो है आपके अगर हम कहें तो साइकोलॉजी भी थी, और अगर हम और गहरा जाएं तो इसमें जीवन के नियम भी थे। तो टैरो अपने आप में वो जो एक कार्ड आप देखते हो, वो उसके ऊपर जो है पूरा एक किताब लिख सकते हो आप, इतनी उसके अंदर जो है डिटेलिंग है। जैसे कार्ड ऑफ द फूल है, उसको जब आप देखना शुरू करते हो तो उस कार्ड ऑफ द फूल के अंदर जो है उसका जो नंबर है वो एक कहानी बोलता है। उसका, उस व्यक्ति का जो एक्सप्रेशन है, जो उसका हाव भाव है, वो कुछ बहुत कुछ बताता है। उसमें जो कलर्स हैं वो बहुत कुछ बताते हैं। एक एक चीज जो है आपको कुछ जो है सिंबोलिज्म के तौर पे जो है कुछ बता रही है। उसमें जो कलर कॉम्बिनेशन जो यूज हुए हैं वो सारा कुछ आपको बता रहे हैं। तो उसके अंदर जो है आपके अंदर ये एक ऐसी स्थिति है जहां पे आपको एक कंप्लीट नॉलेज जो है उसके अंदर जो है मिल गई। और दूसरी बात, picture speak louder than words, कि जो श-, कि जब आप पिक्चर देखते हो तो आपका जो मन है वो कहानी बना सकता है, वो बहुत कुछ जो है उसके अंदर शब्द पैदा हो जाते हैं। जब आप शब्द को पढ़ते हो तो एक बस एक डेफिनेट एक पिक्चर आपके साथ एक आपके मन में उभरती है, लेकिन जब आप पिक्चर देखते हो तो पूरी की पूरी एक किताब एक डेवलप हो जाती है कि उसके साथ जो है जब आप जितना आप गहरा जाना शुरू करते हो उतनी आपकी इंटरप्रिटेशन जो है चेंज होनी शुरू हो जाती है। तो ओरिजिन की अगर हम बात करें, ओरिजिन जो है वो कहीं ना कहीं ताश के पत्तों से शुरू हुआ, फिर यूरोप में, रशिया में, अपना इजिप्ट में, अलग-अलग जगहों पे जो है जिप्सीज वगैरह ने इस सबको जो है प्रैक्टिस किया। लेकिन अल्टीमेटली जो हमारे लिए जो है, अगर हमने किसी को फाउंडेशन पे रखना है किसी चीज़ को, तो वो रखना है राइडर वेट TarotCards को, क्योंकि इसके साथ जो है छेड़खानी नहीं की गई है ज़्यादा, जो ओरिजिनल राइडर वेट टैरो है। और थोड़ा ये भी समझो कि राइडर वेट टैरो जो है कैसे डेवलप हुआ।
राइडर वेट टैरो जो है ए वेट ने जो है डेवलप किया है, और ए वेट जो थे वो एक कार्ड का सपना लेते थे अपने भीतर, और सुबह उठ, जब वो उठते थे तो वो उसको जो है इलस्ट्रेटर की मदद से जो है उसको ड्रॉ करवा देते थे। इन्होंने वो, वो डिटेलिंग जो है करी दी है जिसके अंदर जो है अपने आप को बीच में नहीं लाए। राइडर वेट TarotCards अगर मैं कहूँ तो ये कहीं ना कहीं उतरा है, जैसे कि ये डिसेंड हुआ है कि ये विद्या जो है इस व्यक्ति के भीतर उतरी, और बहुत पॉसिबिलिटी है कि इस व्यक्ति को खुद नहीं असली में पता होगा कि इन सबका एक्चुअली में मीनिंग्स क्या है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं जो है एक सोल ने जो है एक डिसाइड करा, इस विद्या को इस व्यक्ति को चूज कर लिया गया और इस, इस विद्या, इस विद्या जो थी इस व्यक्ति में उतर गई, और उसी से जो है राइडर वेट टैरो का जन्म हुआ। एक अकल्ट प्रैक्टिस जो है इसमें जो है फिर क्रिएट हो गई। तो उसके ओरिजिन जो था जाने अनजाने वो ताश के पत्तों से आया, लेकिन धीरे धीरे वो डेवलप हो गया अपना एक प्रॉपर चैनल से, जिसको हम कहें राइडर वेट टैरो। और टैरो कहाँ से ओरिजिन, इस पर्पस, पर्पस यही था कि how to know yourself. This was the tool through which you can know yourself, जिस जो आपके बारे में बात करता है, जो आपकी सच्चाई बताता है, जो आपको ऐसे एस्पेक्ट्स आपकी लाइफ के बता सकता है जिसके लिए शायद आप जो है आप जिसको नज़रअंदाज करते हो, जिसको आप देख नहीं रहे हो। Tarot is just like mirror, वो आपको शीशा दिखाता है, वो आपको दिखाता है कि this is what you are, this is what you are at the moment, कि ये हो आप इस समय। और इस समय अगर आप देख लेते हो, समझ लेते हो कि ये आप हो, तो आगे फिर आप अपने आप को बदल सकते हो, आप वो हो सकते हो जो आप होना चाहते हो। तो टैरो आपको आपकी पॉसिबिलिटीज़ के बारे में, आपको पॉसिबिलिटीज़ के बारे में इंट्रोड्यूस करता है आपकी लाइफ के लिए।